नमस्कार दोस्तों आज आपन प्लेन बिर्यानी बना रहा है जो की बहुत ही जल्दी बन जाती है बहुत आसानी से बन जाती है और इसमें कोई भी सब्जी नहीं डालाएंगे आज सिंफल बिर्यानी बनाएंगे दो बड़ी-बड़ी प्यात काट लिए दो टमाटर काट लिए है चार हरी मिर्च काटी है तेज पत्ता रख लिया है वहारने के लिए थेखिए दोस्तों मैंने थोड़े से खड़े मसाले लिये हैं मीठा लकडी है बड़ी लाइची है लॉंग है इलाइची है सोफ है जीरा है और काली मिर्च है और यह जावित्री है यह बिरियानी का मसाला लिया हुआ है करीबण एक चमब्च जैसा कूanny ठीं बड़े चमज मेंने तेर ढाल दिया अब बड़े पर इसके बाद भटे लूए मेने रख़े ते रेंगे उन्हें डाल देंगे मसालों को ज़्यादा जर्ड़ने नहीं देंगे अब प्याज डाल देंगे, मसाले ज्यादा जन्दाइने से उनका टेस्ट खराब हो जाता है, उसी के साथ साथ मिर्च डाल देंगे प्याज हल्की सी भुन गई है, जिसमें फिर हम अधरक लेसुन का पेश्ट उसे डाल देंगे, करीबन एक चमत सक चावल मैंने धोके रखे हुए है, तीन ग्लास करीबन ये चावल है, प्याज हल्की सुनेहरी हो चुकी है, इसमें अब दो टामाटर कटा हुए ढाल देंगे चावल जो मैंने लिये हैं ये बासमती राइस है, मसालों में अच्छे से मिक्स हो जाए चावल एक चमत करीबन छोटे चमत में लमक डालेंगे, इसे हम फिक से मिक्स कर लेंगे तीन ग्लास चावल लिये थे, जिस ग्लास में मैंने चावल नापे हुए हैं, उसी ग्लास से नापके मैंने पानी लिया हुआ है, उससे थोड़ा सा जादा डाल दीजे पानी, ये पूरा बन के तैयार हो जाएगा ये अपन जो बिर्यानी मसाला लिये हुआ था, उसे डाल देंगे, आखरी में इसे अब हम ढग देंगे ढगतां से उपर के, करीबन दो सीटी होने देंगे बहुत ही अच्छी तरीके चे पका है ये, शावल के दाने आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छी तरीके चे पके हुए है ये देखिए दोस्तों सादा बिन्यानी बन के तैयार है, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों